Hello and welcome back once again.
आज हम class 10 की First Flight Book से जो chapter no. 7 है Glimpses of India, इसका थर्ड पार्ट Tea from Assam, इसकी आज हम समरी डिस्कस करेंगे। मैं फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट की ऑलरेडी आपको समरी प्रोवाइड कर चुकी हूं। लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन भी तीनों का ऑलरेडी चैनल पर अवेलेबल है, प्लेलिस्ट भी बनी हुई है। आपने अगर अभी तक वो नहीं चेक किया है तो काइंडली वो जरूर चेक कीजिए। आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उनके लिंक्स प्रोवाइड किए गए हैं। देखिए, TeaFromAssam की हम बेसिकली सबसे पहले एक छोटी सी इंट्रोडक्शन डिस्कस करते हैं कि TeaFromAssam is an instructive story written by Arup Kumar Datta. ये कई लोग इसे डेटा भी बोल देते हैं, बट ये दत्ता है। तो अरूप कुमार दत्ता जी ने हमें ये एक इंस्ट्रक्टिव स्टोरी, अब इंस्ट्रक्टिव का मतलब यहाँ किसी इंस्ट्रक्शन से नहीं है, एक्चुअली इंस्ट्रक्टिव का मतलब होता है कि जो यूजफुल भी हो और इंफॉर्मेशनल भी हो, तो उसे इंस्ट्रक्टिव बोल दिया जाता है। तो अरूप कुमार दत्ता जी ने बेसिकली, जो कि इस चैप्टर के राइटर हैं, इन्होंने हमें ये TeaFromAssam प्रोवाइड किया है। He has given a beautiful explanation about the origination of tea leaves in this story. तो इस कहानी के जरिए उन्होंने बेसिकली टी किस तरह से ओरिजिनेट हुई थी, इस किस तरह से डिस्कवर हुई थी, वो हमें बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से प्रेजेंट किया है। तो देखते हैं चैप्टर के बारे में brief description. In the story there are two friends cum classmates. देखो, ये जो कम है इसका मतलब है कि दोस्त होने के साथ साथ दोनों सहपाठी भी हैं, क्लासमेट्स, इकट्ठे पढ़ते भी हैं। अब उन दोनों के नाम क्या हैं? राजवीर एंड प्रंजोल। तो Pranjol's father is the manager of a tea garden in Assam. तो प्रंजोल के पिताजी जो हैं वो असम में एक टी गार्डन को मैनेज करते हैं, ठीक है, मतलब उनका खुद का एक टी गार्डन है। They have invited Rajveer to visit their home during summer vacations. तो उन्होंने बेसिकली राजवीर को इनवाइट किया है, मतलब प्रंजोल ने अपने फ्रेंड को इनवाइट किया है या प्रंजोल की फैमिली ने इनवाइट किया है राजवीर को कि वो गर्मियों की छुट्टियों के दौरान, वेकेशंस का मतलब क्या होता है, हॉलीडेज या छुट्टियां, तो गर्मियों की छुट्टियों के दौरान वो जरूर उनके घर पे घूमने के लिए आए, मतलब असम या उनका टी गार्डन देखने के लिए जरूर आए। तो जो स्टोरी है वो बेसिकली स्टार्ट कैसे होती है, जो फर्स्ट सीन हमें बताया गया था वो क्या था, The story basically starts with the two boys travelling by train to Assam. तो ये स्टोरी जो है वो यहाँ से स्टार्ट होती है कि दोनों जो लड़के हैं राजवीर और प्रंजोल, वो बाय ट्रेन ट्रेवल कर रहे हैं, मतलब यात्रा शुरू कर रहे हैं अपनी। और कहाँ जाना है उन्होंने, ऑब्वियस ही है कि उन्होंने असम जाना है। After having a cup of tea, अब ये भी मैं, अगर आपने नहीं लेसन सुना है तो मैं साथ साथ में वो भी बताती जाऊंगी ताकि आपको समरी के साथ साथ लेसन की भी नॉलेज होती जाए, जितनी ज्यादा मैं प्रोवाइड कर सकती हूँ। कि बेसिकली हुआ क्या था कि जब दोनों अपने ट्रेन के कंपार्टमेंट में बैठे थे तो वहां पर एक वेंडर आया था जिसने पूछा था कि क्या आप चाय लेना चाहते हो साहब। तो उन्होंने चाय का एक कप लिया था और पिया था। तो वहीं से चाय को लेकर उनके बीच में डिस्कशन होना शुरू हो गई थी। तो एक्चुअली हुआ क्या, after having a cup of tea, चाय का एक कप, चाय का एक प्याला पीने के बाद Pranjol gets busy in reading his detective book. अब फिर से अगर मैं याद दिलवाऊं तो उसमें था ना कि उसने अपनी नोज जो है बरी कर ली थी बुक में, तो वो एक फ्रेज था, लेकिन उसका मतलब क्या था, उसका मतलब यही था ना कि वो बिजी हो गया था बुक रीडिंग करने के बीच में। और कौन सी बुक थी वो, डिटेक्टिव बुक थी जिसे वो रीड कर रहा था। तो while Rajveer decides to enjoy the beautiful scenery of the nature, हालांकि राजवीर को भी डिटेक्टिव बुक्स पसंद हैं, लेकिन फिर भी राजवीर ने उस वक्त के लिए जो बाहर ट्रेन के बाहर प्राकृतिक सौंदर्य दृश्य दिख रहा था, ब्यूटीफुल सीनरी दिख रही थी नेचर की, ग्रीनरी एंड ग्रीनरी, वो paddy fields and all that, tea bushes जो दिखाई दे रहे थे, राजवीर ने उनका आनंद उठाना ज्यादा बेटर समझा। तो उसने ये डिसाइड किया कि मैं तो बाहर देखकर एंजॉय करूंगा। ठीक है, अब आगे आपको क्या बता रहे हैं, राजवीर बीइंग वेरी एक्साइटेड, राजवीर क्योंकि बहुत ज्यादा एक्साइटेड था, उत्सुक था, उत्साह था उसमें, has done a lot of study regarding tea. तो उसने क्या किया था कि क्योंकि वो टी गार्डन देखने जा रहा था बेसिकली असम अपने फ्रेंड का, तो उसने टी से रिगार्डिंग ना अपना होमवर्क, एक तरीके से हम कह सकते हैं अपना होमवर्क या जितनी भी जांच पड़ताल वो टी को लेकर कर सकता था, जान जानकारी हासिल कर सकता था, तो उसने बहुत कुछ स्टडी किया था। He talks with Pranjol about various Indian and Chinese legends associated with the discovery of tea. तो मतलब वो ऐसी शख्सियतों के बारे में डिस्कशन करता है जो इंडियन या चाइनीज ओरिजिन से रिलेटेड हैं, जिस जिनकी जो शख्स, वो शख्सियत मतलब बेसिकली टी की डिस्कवरी के साथ, चाय की खोज के साथ जुड़े हुए हैं, उनकी डिस्कशन वो प्रंजोल के साथ करता है, बातचीत करता है। Pranjol although not interested listens to him. अब प्रंजोल जो है वो इंटरेस्टेड नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि वो पला बड़ा ही एक टी गार्डन में था, तो उसे इतना ज्यादा इंटरेस्ट नहीं था इन सब बातों में, लेकिन फिर भी वो उसकी बात सुनता है। ठीक है, He says about the origin of tea. अब कौन बात कर रहा था? यहां लिखा है ना कि राजवीर। तो राजवीर बात करता है टी की ओरिजिन, चाय की खोज को लेकर, और क्या बात करता है? That a Buddhist monk while meditating felt sleepy. देखो मेडिटेटिंग का मतलब क्या होता है? मेडिटेटिंग या मेडिटेशन का मतलब होता है ध्यान लगवा, ध्यान लगाना भगवान में। तो एक बुद्धिस्ट मॉन्क मतलब एक बुद्ध साधु संत हुए हैं, उन्होंने जब ध्यान लगाना था तो उन्हें ना नींद आने लगी। होता है ना हमारे साथ में, अगर भगवान का नाम लेने लगो तो नींद आने लग जाती होती है, या हिस्ट्री पढ़ने लगते हैं तो नींद आने लग जाती होती है। तो ऐसा कुछ कंसेप्ट यहाँ पर आपको बता रखा है कि उन्हें नींद आने लग गई। In order to avoid it he cuts off his eyelids and threw them. तो अब देखो अब क्या हुआ कि क्योंकि उन्हें नींद आ रही थी तो उन्होंने नींद को अवॉइड करने के लिए, नजरअंदाज करने के लिए या नींद को भगाने के लिए क्या किया, he cut off his eyelids. अब आईलिड्स क्या होती हैं? देखो लिड का मतलब क्या होता है? ढक्कन। आंखों को ढकने के लिए, बंद करने के लिए पलकें काम करती हैं ना, तो आईलिड्स का मतलब होता है पलकें। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपनी पलकें काट दी और उन्हें फेंक दिया। Few saplings sprouted out of them. तो क्या हुआ, जहां पर वो पलकें गिरी वहां से कुछ कुछ छोटे छोटे पौधे जो हैं वो अंकुरित हो गए। सैपलिंग्स मतलब छोटे छोटे प्लांट्स अंकुरित हो गए। It is generally said that, तो आमतौर पर यह कहा जाता है that they were tea leaves, कि वो क्या थे, वो चाय की पत्तियां ही थी। अनदर स्टोरी, अब एक और कहानी जो प्रचलित है या जो फेमस है वो क्या है, that goes round is a king in China used to boil water before drinking it. कि चाइना में एक राजा हुआ करते थे जो कि पानी पीने से पहले बॉयल किया करते थे। वन डे, एक दिन क्या हुआ, few leaves fell into his boiling water, उनके उबलते हुए पानी में कुछ पत्ते आकर गिर गए। ही लाइक्ड इट्स टेस्ट, और उन्हें उनका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगा, एंड कॉल्ड इट टी, और उन्होंने उसे टी का नाम दे दिया। तो जब वो इस तरह की डिस्कशंस कर रहे हैं, while they have been discussing all this, they reach their destination. अब डेस्टिनेशन का मतलब उन अपने मुकाम पर पहुंच गए, असम पहुंच गए, where Pranjol's parents have come to receive them, जहां पर प्रंजोल के माता पिता उन्हें रिसीव करने के लिए आए हुए थे, अराइव थे या कम थे, ठीक है, आए हुए थे। Moving towards the tea garden, तो टी गार्डन की तरफ जाते हुए जिस कार से या जिस व्हीकल से वो ट्रेवल कर रहे थे, बेसिकली रेलवे स्टेशन से निकलकर टी गार्डन की तरफ जब वो जा रहे थे, Rajveer impresses Pranjol's father with the study done by him. तो जो भी स्टडी उसने की थी, जो भी इंफॉर्मेशन इकट्ठी की थी राजवीर ने रिगार्डिंग टी, चाय को लेकर, वो जब डिस्कशंस करता है प्रंजोल के फादर के साथ, तो प्रंजोल के पिताजी काफी प्रभावित होते हैं, काफी इंप्रेस होते हैं कि तुमने अच्छा होमवर्क किया है। And he wishes to learn more about it. और वो अपनी क्या इंटेंशन जाहिर करता है कि मैं अब यहाँ आया हूं तो प्रैक्टिकली और भी चीजें लर्न करूंगा टी को लेकर। तो यहां पर हमारा ये चैप्टर खत्म होता है। तो basically what we can conclude from this particular chapter, tea is very popular all over the world, चाय दुनिया भर में फेमस है। And tea from Assam is suppose to be the best one, और जो असम की चाय है वो सबसे बेस्ट मानी जाती है। And yes, it really gives us a beautiful glimpse of India, because हम ये Glimpses of India में ही पढ़ रहे हैं, तो हम इसे भी, क्योंकि ये वर्ल्ड वाइड फेमस है, तो हम इसे भी भारत की एक बहुत ही सुंदर सी झलक कह सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये समरी बहुत ही आसानी से समझ में आई होगी और काफी अच्छी भी लगी होगी।
जुड़े रहिए चैनल के साथ, जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है। शेयर कीजिए वीडियोस को, लाइक कीजिए वीडियोस को, do comments also. Thank you so much for watching and have a nice day.